नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। Gurugram में पिछले कुछ समय से खुले में नमाज को लेकर विवाद चल रहा है। वहीं सेक्टर 12 में में उसी जगह गोवर्धन पूजा की गई जहां जुम्मे की नमाज पढ़ी जाती थी। इस मामले पर अब राजनीति भी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि नमाज की जगह पूजा होने पर एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने इसे मुसलमानों के प्रति सीधी नफरत बताया है। असदुद्दीन ओवैसी ने ट्विटर पर लिखा कि Gurugram में शुक्रवार की नमाज का विरोध इस बात का सटीक उदाहरण है कि ये प्रदर्शनकारी कितने कट्टरपंथी हो गए हैं। ये मुसलमानों के प्रति सीधी नफरत है। हफ्ते में एक बार 15 से 20 मिनट के लिए जुम्मे की नमाज अदा करना किसी को कैसे आहत कर रहा है। आपको बता दें कि शुक्रवार को सेक्टर 12 में उसी पार्क में गोवर्धन की पूजा का आयोजन किया गया था, जिसमें जुम्मे की नमाज अदा की जाती थी। इस दौरान सभी जगहों पर भारी पुलिस बल की भी तैनात रहा और इस पूजा में बीजेपी नेता कपिल मिश्रा भी शामिल हुए। उन्होंने मांग की कि सड़कें धार्मिक गतिविधियों के लिए नहीं होती है। इससे पहले नमाज और पूजा को लेकर दोनों पक्षों के साथ पुलिस प्रशासन ने बैठक की थी। पूजा और नमाज के दौरान पुलिस भी काफी अलर्ट नजर आई। उधर पुलिस अधिकारियों के मुताबिक सब कुछ शांतिपूर्वक रहा और कहीं से भी किसी भी तरह की कोई घटना सामने नहीं आई। तो ऐसे में नमाज की जगह गोवर्धन की पूजा होने पर ओवैसी भड़क गए और ऐसे में अब इस पूरे मामले पर सियासत भी शुरू हो गई है। उन्होंने सीधे तौर पर लिखा ट्वीट करते हुए कि ये मुसलमानों के प्रति सीधी नफरत फैलाना है। आपको बता दें कि Gurugram के सेक्टर 12 में जिस पार्क में गोवर्धन पूजा का आयोजन किया गया था वहां जुमे की नमाज भी होनी थी। इसी को लेकर ओवैसी ने अब ट्वीट किया है, जिस पर अब सियासत भी खूब की जा रही है।